चहरा धूने या साफ करने से पहले कुछ खास बातों को जान लेना बेहर ज़रूरी है चहरा धूने के लिए गरम या गुनगुने पानी का इस्तमाल पिलकुल ना करें ऐसा करने से आपके स्किन उम्र से पहले घराब हो जाती है स्किन केर एक्सपर्ट मानते हैं कि चहरे को गरम पानी से धूने पर स्किन पर कई तरह के इंफेक्शन होने लगते हैं आँखों के नीचे काले घेरे, चहरे पर आने वाला लाल पन और तमाम स्किन प्रॉब्लम होने लगते हैं अगर आपको लगता है कि आपके आँखों के नीचे काले केरे बढ़ते ज़ा रहे हैं तो आप गरम या गुंगुने पानी से अपना चेहरा धोते हैं पिस आदत को सुधार लीजे गरम या गुनगुने पानी से चेहरे धोने पर स्किन की पोर्स खुल जाते हैं और चेहरा लाल होने लगता है अगर आप इस समस्या से जूच रहे हैं तो सुबा और शाम अपने चेहरे पर तंडे पानी की छीटे या तंडे पानी से मूध होते रहिए ऐसा करने से आपको जल दी समस्या से चुटकारा मिलेंगे ठंडे पाने से चेहरा धूने पर आपके स्किन की कई समस्या दूर हो सकती है अगर आपके फेस पर पिंपल्स हैं तो आपको एक सॉफ्ट साबुन का इस्तमाल करने की जरूरत है आपको अबने चहरे की स्किन के मताबिक साबुन का चुनाफ करना चाहिए ताकि आपके फेस पर natural glow बना रहे आपके आखे आपके स्किन को और वहतर तरीके से निखारने में मदद करती है अगर आपके चेहरे पर जुरियां हैं तो आपको अपने चेहरे को ठंडे पानी से दोना चाहिए ऐसा करने से आपका चेहरा सॉफ्ट भी रहेगा और जुरियां भी कम हो जाएंगी इस वीडियो में फिलाल इतना ही ऐसी ही तमाम ज़ानकारियों के लिए पुल्ट स्काय को सबस्क्राइब करना ना भूलो